Hi friends, welcome to knitting knife. Friends, अपने लास्ट वीडियो में हमने ये बेबी जैकेट बनाना सीखा था, तो अब हम इसी से मैचिंग जो है बेबी का बॉनेट कैप हैट बनाना सीखेंगे बहुत ही आसान तरीके से और बहुत खूबसूरत। तो देखिए, उसके लिए सबसे पहले हमने इस जो है वूल को स्टिचिंग के लिए इतना सा धागा छोड़ के और इसके बाद सिंगल धागे से हमने तेरह फंदे कास्ट ऑन करने हैं, कास्ट ऑन थर्टीन स्टिचेस। तो हम इस तरह से धागा एक्स्ट्रा रखेंगे स्टिचिंग के लिए, नहीं तो हमें और धागा लगाना पड़ेगा। तो ऐसे हम जो तरीका आपको ठीक लगता हो उस तरीके से तेरह फंदे पहले सिंगल धागे से कास्ट ऑन कर लीजिएगा। तो ये थर्टीन स्टिचेस कास्ट ऑन कर लेते हैं। तो ये हमने तेरह फंदे कास्ट ऑन कर लिए। अब ये जो हमने एक्स्ट्रा धागा रखा था स्टिचिंग के लिए, सिलाई के लिए, इसे हम इस तरह से बांध लेंगे ताकि ये बार बार हमारे काम में जो है उलझे ना। इस तरह से ये मेरी मदद किया करती थी। देखिए ऐसे हम इसकी बो सी बनाएंगे और इसके बीच में इसे ऐसे बांध लेंगे। अब ये ऐसे लटकता रहेगा लेकिन उलझेगा नहीं काम में। अब देखिए हमने क्या करना है, फर्स्ट रो पहले फंदे को तो सीधा बुनेंगे क्योंकि फर्स्ट रो है। अब अगला फंदा जो है उसे एक बार आगे से और एक बार पीछे से बुनकर इसके दो बना लेंगे और ये दो फंदे हमने पूरी रो में रिपीट करने हैं। एक फंदा सीधा, एक फंदे के दो, knit one make two, keep repeating, एक फंदा सीधा, एक फंदे के दो। तो ऐसे हम ये सारे फंदों में कर लेंगे, पूरी रो ऐसे ही बना लेंगे। तो ये रो कंप्लीट होने से हमारे छः फंदे बढ़ गए। अभी हमारे उन्नीस फंदे हो गए हैं, सिक्स स्टिचेस इंक्रीज हुए और अभी हमारे नाइनटीन स्टिचेस हो चुके हैं। अब इस तरफ से इन उन्नीस फंदों को हमने उल्टा बुन लेना है, पर्ल ऑल। तो ये पूरे उन्नीस के उन्नीस फंदे उल्टे बुनने जाएंगे अब। तो फ्रेंड्स अब देखिए रो थ्री तीसरी सिलाई, इसे भी ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा स्लिप किया, अब ये जो एक फंदा है इसके हमने तीन फंदे बनाने हैं। एक बार फ्रंट से बुनेंगे, एक बार बैक से बुनेंगे, फिर एक बार फ्रंट से बुनेंगे। तो ये तीन फंदे बनाए। अगला फंदा हम उल्टा बुनेंगे ऐसे, फिर यही हमने रिपीट करना है, मेक थ्री पर्ल वन। तीन फंदे बनाएंगे पहले, फिर एक फंदा उल्टा, पूरी रो में यही करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर तीन फंदे बनाएंगे, फिर एक फंदा उल्टा। तो ये पूरी सिलाई ऐसे बना लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स लास्ट में हमारे तीन जो हमने बनाए और फिर एक फंदा सीधा बुन लिया क्योंकि राइट साइड थी। अब रॉन्ग साइड से पहले फंदे को स्लिप करेंगे, जो हमने ये पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, उल्टा बुनते हैं। और ये जो हमने तीन बनाए थे इन तीन को तो उल्टा बुनेंगे ऐसे, पर्ल थ्री, और जो एक फंदा हमने उस तरफ से उल्टा बुना था उसे इस तरफ से सीधा बुनेंगे। और यही पूरी रो में रिपीट करना है, तीन उल्टे एक सीधा, पूरी रो ऐसे ही बना लेंगे, पर्ल थ्री निट वन। तो ये पूरी रो में रिपीट करते हुए बना लेंगे। तो फ्रेंड्स ये हमारे सैंतीस फंदे हैं, थर्टी सेवन स्टिचेस हैं जिनको हमने इस तरह से बुन लिया है। अब इस रो में देखिए क्या करेंगे, रो फिफ्थ पहला फंदा स्लिप किया, ये जो हमने तीन बनाए थे इसमें से एक तो हम सीधा बुन लेंगे ऐसे, और ये जो बीच वाला सीधा है, इसके हमने फिर से तीन बना लेने हैं, क्योंकि कैप के लिए हमने एकदम से फंदे बढ़ाने होते हैं तो हमने ये तीन बना लिए, एक फंदा सीधा, फिर ये एक फंदा उल्टा जाएगा और फिर यही हमने रिपीट करना है। एक बार मैं और बताऊंगी आपको, देखिए एक फंदा सीधा, फिर इस एक फंदे के तीन बनाएंगे ऐसे, फिर एक फंदा सीधा और फिर एक फंदा उल्टा जाएगा। तो पूरी रो में ये करते हुए हम ये रो भी कंप्लीट कर लेंगे। तो हमारे जो है 55 स्टिचेस हो जाएंगे, 55 फंदे हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स ये रो हमारी कंप्लीट होने से हमारे 55 स्टिचेस हो गए हैं, 55 फंदे हो गए हैं। इस तरफ से पहला फंदा स्लिप करने के बाद पहले हम पांच फंदे उल्टे बुनेंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे और पूरी रो में यही करेंगे। पर्ल फाइव निट वन, ये देखिए पांच उल्टे और एक ही फंदा सीधा। तो पूरी सिलाई हम ऐसे ही बुनकर अब कंप्लीट कर लेंगे। One two three four five और एक फंदा सीधा। तो ये सारी सिलाई कंप्लीट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये रो कंप्लीट करने के बाद रो सेवन सातवीं सिलाई, इसे भी ध्यान से देखिए, पहले फंदे को स्लिप करेंगे। अब हम इस एक सीधे फंदे के पहले दो बना लेंगे, एक टू, और बीच के फंदे जो है सीधे इन्हें सीधा बुन लेंगे, तीन फंदे ही सीधे आ जाएंगे। अब फिर इस सीधे फंदे के दो बना लेंगे। तो ऐसे हमने ये पांच फंदों के सात फंदे बनाए, पहले के भी हमने दो बना लिए, लास्ट के भी बीच के तीन फंदे सीधे। अब एक फंदा ये उल्टा, और यही हम पूरी रो में रिपीट करेंगे। Make two knit seven, sorry make two knit three, make two purl one, make two हो गया, तीन फंदे सीधे बुनेंगे, फिर से एक फंदे के दो बनाएंगे ऐसे, और फिर एक फंदा उल्टा। पूरी रो में ये करते हुए हमने जाना है। तो सात सीधे और एक उल्टा, ये हमारे फंदे हो जाएंगे। तो ये पूरी रो हम ऐसे ही कंप्लीट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स ये जो है हमारी रो कंप्लीट होने के बाद अभी हमारे 18 फंदे और बढ़ गए, हमारे 73 फंदे हो गए हैं, 73 स्टिचेस हो चुके हैं अभी हमारे पास। अब इस तरफ से तो आपको पता ही है, पहले फंदे को स्लिप करके इस बार हमारे सात फंदे उल्टे आएंगे और एक फंदा सीधा, purl seven knit one, keep repeating. तो पूरी रो में यही करेंगे, सात फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा। ये देखिए सात फंदे उल्टे आ गए और ये जो एक फंदा सीधा चल रहा था ये सीधा आएगा। तो पूरी रो ऐसे ही बुनकर कंप्लीट कर लेंगे और तिहत्तर फंदे हैं अभी। तो देखिए फ्रेंड्स हमारी ये रो कंप्लीट हो गई। अब नाइन्थ रो नौवीं सिलाई, ये हमारा लास्ट इंक्रीज होगा, लास्ट टाइम हम बढ़ाएंगे। पहला फंदा स्लिप करने के बाद इस एक फंदे के दो बनाएंगे ऐसे, बीच के पांच फंदे सीधे आएंगे Make two knit five make two purl one keep repeating ये देखिए, ऐसे फिर इसके दो बनाएँगे। तो हमारे ये नौ फंदे हो गए अब, और एक फंदा जो उल्टा चल रहा था ये उल्टा, पूरी रो में यही करेंगे। दो फंदे बनाएँगे, बीच के पाँच फंदे सीधे, फिर दो फंदे बनाएँगे और उल्टा फंदा उल्टा। तो ये रो हमारी जब कंप्लीट होगी उसके बाद हमारे 91 स्टिचेस हो जाएँगे, इक्यानवे फंदे हो जाएँगे। तो ये रो कंप्लीट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स अभी हमने 91 स्टिचेस को इक्यानवे फंदे जो है हमारे हो चुके हैं, जिन्हें हमने अब इस तरफ से पहला फंदा स्लिप करके अब नौ फंदे उल्टे आएँगे, एक फंदा सीधा आएगा। Purl nine knit one keep repeating. तो नौ फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा बुनते हुए हमने ये पूरी रो कंप्लीट कर लेनी है। और क्योंकि हमें जो अपनी कैप के लिए इतने ही फंदे चाहिए तो हमारी ये इंक्रीज़ करने की, बढ़ाने की लास्ट रो है। ये देखिए, ये नौ फंदे उल्टे आए, एक फंदा ये सीधा आ जाएगा। तो ये पूरी रो अब हम ऐसे ही कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे ये 91 स्टिचेस हैं, इक्यानवे फंदे हैं और अब हमने इंक्रीज़ नहीं करना है। तो देखिए अब क्या करेंगे, पहला फंदा स्लिप किया, एक फंदा सीधा बुनेंगे पहले ऐसे, फिर एक उल्टा, एक सीधा। तो अब हमने ये वन बाय वन रिब जो बुनते हैं हम, यानी कि एक फंदा सीधा एक उल्टा जो बुनते हैं, इस तरह से इन फंदों को बुनना है। देखिए मैं आपको ये उल्टे फंदे तक बताऊंगी, क्योंकि ये एक सीधा बुना, उल्टा बुना, फिर ये जो सीधा बुना हमने, तो ऐसा करने से हमारा ये जो उल्टा चल रहा था फंदा नीचे से, ये देखिए जो पर्ल स्टिच था ये उल्टा बुना जाएगा। तो हमने ऐसे स्लिप करने के बाद एक फंदा सीधा से शुरू किया। अब एक सीधा एक उल्टा बुनते हुए हमने ये पूरी रो कंप्लीट करनी है। तो ये 91 स्टिचेस, इक्यानवे फंदे हमने एक सीधा एक उल्टा करके बुने। लास्ट में देखिए हमारा एक सीधा के बाद एच स्टिच को भी हमने सीधा बुना था। अब इस तरफ से पहले फंदे को पर्ल वाइज स्लिप करेंगे। अब ये फंदा उल्टा आएगा इस तरफ से और अगला फंदा सीधा आएगा। तो जैसे है फंदे वैसे ही बुने जाएंगे। और ये वन बाय वन रिब की हमने टोटल सिक्स रोज बनानी थी, छः सिलाई बनानी थी। दो हम ये वाली बनाने के बाद कंप्लीट कर लेंगे, चार सिलाई हम और बना लेंगे। Work four more rows of one by one rib. तो ये हम टोटल सिक्स रोज छः सिलाई बना लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे छः सिलाई जो है वन बाय वन रिब की बना ली है। और अब हमने यहाँ पे पैटर्न स्टार्ट करना है, लेकिन साथ में हमने दोनों तरफ जो है वो बॉर्डर भी बनाना है। देखिए कैसे पहला फंदा स्लिप करेंगे। अब हमने चार फंदे उल्टे बुनने हैं, तो ये पांच फंदों का हमारा जो है ये इस तरफ बॉर्डर बनेगा ऐसे। स्लिप वन, पर्ल फोर, और उसके बाद जो हमारा पैटर्न था पूरे फंदे हमने सीधे बुनने हैं लास्ट के पांच फंदों तक। Knit all till last five. तो लास्ट के पांच फंदों पे हमने यहाँ पे फिर से जो है ऐसे ही बॉर्डर बनाना है, आ, मतलब कि चार उल्टे आएंगे और लास्ट फंदा सीधा आएगा। फिर अगली सिलाई उल्टी बॉर्डर बनाते हुए, उससे अगली सिलाई सीधी बॉर्डर बनाते हुए, और फिर जैसे हमने ये वाला पैटर्न जो बनाया था तो इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए हमने इस पैटर्न की दस लाइनें बनानी है, यानी टोटल फोर्टी रोज चालीस सिलाइयाँ बनाएँगे तो पैटर्न की दस लाइंस बनेगी, क्योंकि चार चार सिलाई का जो है एक एक लाइन है पैटर्न की। तो ये बना लेते हैं तो और इजीली आपको समझ में आएगा। देखिए फ्रेंड्स, हमने ये फोर्टी रोज बना ली है और अगर इंचेस में इसे हम देखेंगे, सेंटीमीटर्स में देखेंगे तो हमने जो है ये देखिए नाइन सेंटीमीटर्स, नौ सेंटीमीटर्स बनाया है एक सीधा एक उल्टा बुनने के बाद। तो अब हम क्या करेंगे, बहुत ही ध्यान से देखिएगा। देखिए पहले फंदे को हमने स्लिप किया, अब जो बॉर्डर है इसको तो जैसे है वैसे ही बुनेंगे, चार फंदे ये उल्टे आ जाएँगे बॉर्डर वाले। अब हमने एक फंदा उल्टा और एक सीधा फंदा बुनते हुए ये बीच के फंदे बुन लेने हैं। वन बाय वन रिब के लिए एक उल्टा एक सीधा बुनते हुए हम यहाँ पे बटन बैंड के फंदों तक पहले बुन लेंगे एक रो। तो ये पूरी रो में हमने ऐसे बुन लिए, एक सीधा एक उल्टा। लास्ट में देखिए हमारे फिर से ये बॉर्डर के फंदे हैं जिन्हें हमने चार उल्टे और एक सीधा करके कंप्लीट कर लेना है। तो ये रो हमने ऐसे बुन ली, यानी कि दोनों तरफ बॉर्डर और बीच में वन बाय वन रिब। अब इस तरफ से भी हमने यही करना है, बॉर्डर के फंदे इस तरफ से हमारे उल्टे बुने जाने थे रॉन्ग साइड से, तो इन्हें हम उल्टा बुनेंगे, टू थ्री फोर, और बीच के फंदे जैसे वैसे बुने जाएँगे, एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा। तो फ्रेंड्स अब ये बीच में वन बाय वन रिब बुनेंगे और साइड्स में बॉर्डर बुनते हुए हमने टोटल फाइव रोज बुननी है, पाँच सिलाइयाँ टोटल बुननी है। हम ये दूसरी बुन रहे हैं, इसके बाद तीन और बुन लेंगे, क्योंकि हमारी रॉन्ग साइड जो है वो वहाँ तक हमारी ये रो कंप्लीट होनी चाहिए, जो ये हम वन बाय वन रिब बुन रहे हैं। तो ये बना लेते हैं, फिर आपको और इजीली समझ में आएगा। देखिए फ्रेंड्स, हमने एक सीधा एक उल्टा की पांच सिलाई बुन ली है, वन बाय वन रिब की फाइव रोज हम बना चुके हैं बॉर्डर दोनों तरफ रखते हुए, और इसे हमने रॉन्ग साइड पे जो है वो फिनिश किया है। रॉन्ग साइड से अब हम क्या करेंगे, देखिए पांच सिलाई इसीलिए हमने बुनी थी, इसे हम ऐसे टर्न करेंगे और जैसे हम डबल बॉर्डर के लिए फंदे उठाते हैं, देखिए क्या करना है, पहले एक फंदा उठाएँगे और यहाँ पे जो हमारी फर्स्ट रो थी रिबिंग वाली, ये जिसमें हमने पहली सिलाई में जो हमने एक सीधा एक उल्टा शुरू किया था, वहाँ का पहला फंदा उठाएँगे और इन दोनों फंदों का ऐसे एक बना लेंगे, ऐसे। ये तो हमने एच के लिए किया। अब हम एक फंदा उठाएँगे और इस एक फंदे के साथ बुनेंगे इसे ऐसे। ये देखिए इन दोनों फंदों को उतार के वन टू। अब हम एक फंदा सीधा बुनते जाएँगे और एक फंदे को हम नीचे वाले फंदे के साथ बुनते जाएँगे, लेकिन यहाँ पे भी हमने फिर एक फंदा ये छोड़ना है। देखिए ये फंदा हम छोड़ के इस फंदे को उठाएँगे, फिर इन दो का एक कर लेंगे। तो बॉर्डर में ही थोड़ा सा आपको ये मुश्किल लगेगा। देखिए फिर एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। अब ये जो सीधा फंदा है इसे यहाँ से उठाना आसान रहेगा। देखिए यहाँ से ये पहचाना जाता है, जो सीधा फंदा इस तरफ से ये उल्टी इसकी जो है ये रिब बनेगी ऐसे। तो यहाँ से हम इसे उठा लेंगे ऐसे। फिर एक फंदा जो ये उल्टा है इसे भी सीधा बुनेंगे और जो ये सीधा फंदा है इसे हम नीचे से, ये देखिए अब यहाँ से ये उठाना आसान हो जाएगा। जो ये सीधा फंदा है इस तरफ से ये उल्टा दिख रहा है ऐसे, तो यहाँ से हम इसे उठा लेंगे। तो ये बीच के जो रिबिंग वाले फंदे हैं इनको उठाना जो आसान हो जाएगा। एक फंदा सीधा बुनेंगे जो उल्टा था, और जो सीधा फंदा था इसे यहाँ से उतारेंगे और इसे जो ये बॉटम रो है यहाँ से उठाते हुए ऐसे बुनेंगे। तो होप ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। तो ये सारे फंदे हम ऐसे ही डबल कर लेंगे। फ्रेंड्स, हमने ये सारे फंदे इस तरह से उठा लिए हैं। अब इस तरफ से हम दो फंदे पहले उल्टे बुनेंगे, यानी एक स्लिप किया एक उल्टा बुनेंगे और दो फंदे सीधे बुनेंगे ऐसे। तो पूरी रो में यही करेंगे, वन टू नीट टू, दो उल्टे दो सीधे। तो पूरी सिलाई ऐसे ही बुनकर कंप्लीट कर लेते हैं ये वाली। देखिए हमने इस तरह से रो कंप्लीट कर ली। लास्ट में भी हमारे दो उल्टे आए। अब इस तरफ से हमने क्या करना है, देखिए पहला फंदा स्लिप किया, ये एक फंदा तो सीधा बुनेंगे और इसके बाद हमने एक फंदा बढ़ाना है। आप चाहें तो ऐसे कास्ट ऑन करके बढ़ा सकते हैं। दो फंदे ये उल्टे बुनेंगे ऐसे। अब ये जो दो सीधे हैं इसके आगे और पीछे एक एक फंदा बढ़ाएंगे। देखिए पहले एक फंदा बढ़ाया, फिर इन दो फंदों को सीधा बुनेंगे ऐसे और फिर एक फंदा बढ़ा लेंगे ऐसे, फिर दो फंदे उल्टे। तो ये हमने पूरी रो में करना है, दो फंदे उल्टे, purl two increase one, knit two increase one, keep repeating. दो सीधे फिर एक बढ़ा लेंगे, फिर दो उल्टे। तो ये पूरी रो ऐसे बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। तो ये रो हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब देखिए इस रो में हमने जैसे है फंदे वैसे बुनते हुए जाना है। जैसे ये तीन फंदे सीधे आएंगे स्टार्टिंग के, फिर दो फंदे उल्टे आएंगे और उसके बाद पूरी रो में चार फंदे सीधे दो फंदे उल्टे बुनते हुए जाएंगे हम ऐसे। Knit four purl two, keep repeating, यही हम रिपीट करते हुए अब ये पूरी रो कंप्लीट करनी है। नेक्स्ट रो में जैसे हैं फंदे वैसे बुने जाएंगे। तो ये हम जो है तीन और सिलाई पहले बुन लेंगे, वर्क थ्री रोज। तो ये हमने तीन सिलाई बुन ली। अब इस तरफ से हमने रॉन्ग साइड से, जो मतलब कि हमारे कैप की तो राइट साइड है लेकिन वैसे रॉन्ग साइड होगी फ्रिल की, तो यहाँ से हम जैसे फंदे हैं वैसे बुनते हुए इन्हें बाइंड ऑफ कर देंगे। ये देखिए ये पहले तीन फंदे उल्टे दिख रहे हैं, इन्हें उल्टा बुनकर बाइंड ऑफ करेंगे। जो सीधे फंदे दिख रहे हैं उन्हें सीधा बुनते हुए। तो ऐसे हमने ये सारे ही फंदे अब बाइंड ऑफ कर देने हैं।
तो फ्रेंड्स, ये फ्रिल हमने बाइंड ऑफ कर ली है। ये धागा हम यहाँ से काट लेंगे और उसके बाद हमने ये जो थ्रेड रखा था स्टिचिंग के लिए, इसको हम थोड़ा सा मैं बताऊंगी कैसे हमने जोड़ना। देखिए, पहले जो हमने ये फंदे कास्ट ऑन किए थे, इन सबको हम एक साथ ऐसे रनिंग स्टिच बनाते हुए पिक कर लेंगे, ऐसे उठा लेंगे। और अब इसे हम ऐसे पक्का करके इसे सिक्योर कर लेंगे इस तरह से। अब हमने यहाँ से लेके जो हमने ये बॉर्डर बनाना शुरू किया था यहाँ तक, ये पोर्शन जो है इसे सिल लेना है। तो अब इसे सिल लेते हैं। अगर वीडियो पूरा बनाएंगे तो बहुत लेंथ हो जाएगी, तो हम इसे स्टिच कर लेते हैं। तो ये स्टिच करने के बाद अब हम यहाँ से जो है तीन फंदे उठाएंगे ऐसे और उसके बाद I cord बुनेंगे। तो फ्रेंड्स, अभी आई कॉर्ड्स हम बुन लेंगे, पहले भी हम काफ़ी कैप्स में ये कर चुके हैं, तो अब इसे आई कॉर्ड्स बनाकर कंप्लीट कर लेंगे।
देखिए फ्रेंड्स, ये बॉनेट हमारा इस ड्रेस के साथ बनकर रेडी हो गया है। तो आप भी इसे ट्राई कीजिएगा पूरी ड्रेस को और मुझे बताइएगा कि आपको मेरे वीडियोस कैसे लगते हैं। आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहता है। मिलते हैं फिर एक और नई वीडियो के साथ, तब तक जुड़े रहिएगा चैनल से। Thank you.